क्या केजरीवाल के घर पर अब सील लगना तय है और क्या अरविंद केजरीवाल तब तक उस घर में नहीं रहेंगे जब तक पूरे मामले की छानबीन नहीं हो जाती कि केजरीवाल के घर में जो तमाम सामान लगे हैं वो देश की जनता का पैसा है, दिल्ली की जनता का पैसा है। नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर को बनाने में, रेनोवेशन करने में करोड़ों रुपए से ज़्यादा का खर्चा हुआ है। अगर आप सुनेंगे तो आप भी चौंक चौंक जाएंगे कि जो पर्दे लगे हैं अरविंद केजरीवाल के घर में, वो पर्दे कोई ढाई हज़ार या तीन हज़ार के नहीं है, उनकी कीमत तीन लाख रुपए बताई जाती है। जी हाँ, उनकी कीमत ढाई लाख रुपए बताई जाती है। तो छोड़ दीजिए, जो नीचे पत्थर लगे हुए हैं, जी हाँ, पत्थर जो बिछे हुए हैं वो पत्थर भारत से नहीं आए हैं, वो इम्पोर्टेड हैं, जिसकी कीमत तीन करोड़ रुपए बताई जा रही है। ऐसे में माना जा रहा है कि इतना पैसा अरविंद केजरीवाल ने अपने घर पर कैसे लगा दिया। और अब तमाम जांच शुरू होगी कि एक-एक चीज़ का हिसाब दिया जाए, इतना पैसा कहाँ से आया, इतना पैसा कहाँ खर्चा किया। सरकार की भी एक लिमिट होती है, अरविंद केजरीवाल की एक लिमिट है पैसा खर्चा करने की, वो भी अपने घर के लिए। तो ऐसे में अब सीबीआई उनसे पूछताछ करेगी, जो आयकर विभाग है, इनकम टैक्स का छापा भी उनके यहाँ पड़ सकता है। इसके अलावा इनकम टैक्स के अधिकारी उनसे पूछताछ कर सकते हैं। हालांकि अपने दर्शकों को ये बता दें कि सत्ता पक्ष की तरफ से ये कहा जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल अपने घर के अंदर मीडिया को घुसने तक नहीं दे रहे, क्योंकि अगर मीडिया अरविंद केजरीवाल के घर में घुसेगी तो सारी चीज़ें निकलकर बाहर सामने आ जाएगी। तो क्या आए, आने वाले वक्त में तमाम सरकारी एजेंसी और आयकर विभाग अगर छापा मारती है और अगर पूछताछ करती है दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से, तो इसमें एक बड़ी मुश्किल बढ़नी तय है अरविंद केजरीवाल की। सीधे सीधे तौर पर अपने दर्शकों को बता दें कि इस वक्त के जो हालात बन रहे हैं, इस वक्त की जो स्थिति बन रही है, वो कहीं ना कहीं ये जाहिर तौर पर बता रही कि आने वाले समय में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को अपने घर से ही बाहर का रास्ता ना, नापना पड़ सकता है, क्योंकि अब मामले की जांच होनी तय है। और लगातार हम देख रहे हैं कि आम आदमी पार्टी के नेताओं पर शिकंजा कसा ही हुआ है, चाहे ईडी का, चाहे सीबीआई, सीबीआई का या तमाम एजेंसियों का। अब ऐसे में अरविंद केजरीवाल के घर पे जो खर्चा हुआ है, क्या वो खर्चा इनलीगल है और गलत तरीके से? देखिए, कोरोना के वक्त में भी अरविंद केजरीवाल के घर पर काम चल रहा था, ऐसी खबर आई है। तो क्या वाकई अब अरविंद केजरीवाल का घर सील होगा? और अगर सील हो जाता है तो अब जांच होगी और जांच होती है, और अगर गलत जो है चीज़ें निकलकर सामने आती हैं तो अब अरविंद केजरीवाल हवालात में जाएंगे, क्योंकि दिल्ली की जनता का पैसा आपने गलत तरीके से इस्तेमाल कैसे कर लिया। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।